Hello friends, welcome back to Jai tutorial. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम 30 degree ka angle किस प्रकार ड्रॉ करेंगे अपने कॉपी में। ओके, तो सबसे पहले हम किसी भी एंगल बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं भाई, हम एक बेस लेते हैं, हम एक आधार लेते हैं। तो आइए सबसे पहले हम एक बेस लेते हैं, एक आधार लेते हैं। ओके, तो ये मैंने एक बेस लिया जिसे हिंदी में आधार कहते हैं। ऑलराइट, अब हम क्या करते थे, इसके बाद हम लोग क्या करते जो करते थे, जो मेरा बेस है उसी के उसी पे कहीं पे हम एक पॉइंट लेते थे जो कि एंगल का केंद्र होता था। ओके, ओके, एंगल जो है इसी से बनता था। ये मैंने यहाँ पे एक पॉइंट मान लिया। उसके बाद हम लोग क्या करते थे भाई, हम एक चाप तय कर लेते थे। सो मैंने इतना चाप यहाँ पे तय किया कि इतना आर्क का हमें हमें एंगल बनाना है, इतना चाप लेकर के। ओके, तो ये आप आपको इतना कर लेना है। ओके, उसके बाद यहाँ पे जो केंद्र आप माने हैं वहाँ से चाप की कांटा को रखकर आप क्या कीजिए, एक आर्क आप किसी भी साइज का बना लीजिए। ओके, तो ये मैं इतना साइज का आर्क बना लिया हूँ। ऑलराइट, अच्छा 30 degree बनाने के लिए सबसे पहले आपको 60 degree का मार्क करना होगा। तो ये, ये जो एंगल आप लिए हैं इसको चेंज नहीं करना है, आपको यही आपको चाप रखना है। और यहाँ पर रख करके आप 60 degree का बनाते थे, ये आपका 60 degree का होगा। ओके, ये जो एंगल है ये कितने डिग्री का हो गया, सेंटर से अगर मिला देते थे तो 60 degree का हो जाता था। ऑलराइट, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये मेरा इस तरह 60 degree का बना था। ओके, अब हम क्या करेंगे भाई, चाप की कांटा को यहाँ पर रखेंगे और एक आर्क यहाँ लगाएंगे, फिर चाप की कांटा को हम यहाँ रखेंगे। ओके, और एक आर्क यहाँ लगाएंगे। ऑलराइट, अब हम क्या करेंगे भाई, सेंटर से मिला देंगे। तो ये जो एंगल होगा ये मेरा 30 degree का होगा। ये देखिए, ये मेरा कटान बिंदु मिला इसको, और जो मेरा केंद्र था, जो आधार को लेकर के मैंने केंद्र माना था, उससे होते हुए एक लाइन ड्रॉ कर देना है आपको। तो इस प्रकार आपका जो एंगल बना है ये आपका 30 degree का बना है। ऑलराइट, तो ये एंगल आपका बना है भाई 30 degree का। आप चाहे तो आप इसे नाप भी सकते हैं अपने इस चांद की सहायता से, प्रोटेक्टर से। तो ये देखिए, ये मेरा कितने डिग्री का बना हुआ है भाई, ये देखिए भाई, देखिए 30 degree का ठीक बनाइए, देखिए 30 degree. ओके, और इस प्रकार आप लोग चाहे तो आप इसे नाप भी ले। ओके, तो अब मैं इसे थोड़ा चिन्ह बढ़िया से मैं लिख देता हूँ, मैं इसे इस प्रकार, ताकि देखने में खूबसूरती आ जाती है। ओके, तो इस प्रकार मैं चिन्हित कर देता हूँ और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 30 degree. ऑलराइट, तो इस प्रकार आप 30 degree ड्रॉ करोगे। सो फ्रेंड्स, I hope आपको समझ में आ गया हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। हमारे चैनल पर नई है तो सब्सक्राइब कर दे, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दे। So thank you.